पहले देश के प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ काले रंग का ब्रीक केस लेकर चल रहे इस SPG कमांडों को देखिए अकसर कर आपने देखा होगा कि प्रधार मंत्री जहां भी जाते हैं खासतर पर सारजनिक जगाओं पर इस तरह की अटैची आपको तस्वीरों में देखने को मिल जाएगी राज की बात ये है कि आखिरकार इस अटैची में ऐसा क्या है इस अटैची से जुड़ी ख़बरों की अलग-अलग कहानिया है कोई कुछ बताता है तो कोई कुछ लेकिन सबसे ज़ादा ख़बर तो इस बात की है कि इस अटैची में पियम बोदी परवारू बम का बटन लेकर चलते हैं ताकि देश पर आने वाले ख़त्रे से निपटने के लिए वो तुरंत बटन दवा कर दुश्मन को निस्तो नाबूद कर दे लोगों का तो ये भी कहना है कि इस अटैची का वज़न 10 से 12 किलो है और इसके अंदर सेटिलाइट से जुई तमाम मशीने और सौफ्टेयर लगे हैं जो सीरे इस अटैची को परमाडू बम से जोड़ती है इस अटैची को लेकर एक बोडिगाड हमेशा मोदी के इर्दियर्द रहता है इस अटैची की सच्चाई जाने के लिए हमने परताल की तो ये हकीकत सामने आई रानमंद्री के साथ चलने वाली अटैची नुमाचीज कोई परमाडू बम का बटन नहीं बलकि ये तो पोटेवल बुलेट प्रूफ शील्ड है हमले के वक्त ये तीन हिस्तों में खुल जाता है और ये एक शील्ड की तरह काम करता है ये बुलेट पूरूफ होता है और इसमें से गोली आरपार नहीं जा सकती साजरी के जगाँ पर स्पीजी कमांडो इस वजह से इसे साथ दिकर चलते हैं कि अगर प्रधानमंत्री पर किसी तरह से हमला होता है तो प्रधानमंत्री को इस शील्ड से चारो ओर से खेर कर सुरक्षित किया जा सके इस बृट केस में एक गुप्त जेब भी होती है जिसमें पिस्टॉल छिपी रहती है दुनिया के कई राष्ट अध्यक्षों के साथ इस तरह की अटैची से लैस्ट कमांडो आपको दिख जाएंगे तो अगली बार अगर आपको प्रधानमंत्री के साथ ऐसी अटैची नजल आती है तो उसे परमाडू बं का बटन समझने की भूल मत किजिएगा क्योंकि परमाडू भमले जैसे महतोपूर फैसले काफी सोच समझ कर किये जाते हैं जल्दबाजी में नहीं